आज मैं नाश्ता बनाने वाली हूँ बहुत ही कम तेल से। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही कम तेल और बहुत ही कम मेहनत में घर का काम करते करते इस नाश्ते को बना के आप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए, क्या खास बात है जिससे आप घर का इधर काम भी कर सकते हैं और एक साइड आप नाश्ते को भी बना सकते हैं। दोनों काम आज साथ में होने वाले हैं। तो सबसे पहले इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है सूजी। तो ये देखिए, आधा कटोरी मैंने सूजी लिए हैं, मोटे पतले जो भी है आप ले सकते हैं। और वही कटोरी, आधा कटोरी मैंने प्याज कट करके ले लिए हैं। देखिए, जितना सूजी लिया है उतना प्याज लिया है और तीन से चार मैंने हरी और लाल वाली मिर्च को कट करके रख लिया है। जितना आपको टेस्ट चाहिए उसके अनुसार ले सकते हैं। फिर मैंने थोड़ा सा अदरक को घिस करके इस्तेमाल किया है, इससे इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए आप कोशिश करें नाश्ते में अदरक डालने की। अब फिर वही कटोरी का इस्तेमाल करके ये देखिए बिल्कुल ही गाढ़ी वाली दही है मेरे पास और मैंने दही का भी इस्तेमाल कर लिया है। दही ज़्यादा पुरानी नहीं है, बहुत ही ताज़ा वाली दही है। और वही कटोरी से फिर से मैंने डाल दिया है पानी, और पानी को भी आधा कटोरी डालना है, स्वाद अनुसार नमक डालना है। ये हो गई है मात्रा। उसके बाद क्या करना है, सभी चीज़ों को आपको लगातार इसे अच्छी तरह से फेंट लेना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करेंगे तो ये क्या हो जाएंगे, सूजी अच्छी तरह से सेट हो जाएगी और ये फूल के तैयार हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अच्छी तरह से फेंट लेना है और कम से कम इसे 10 से 12 मिनट आपको इसी तरह छोड़ देनी है, तभी ये जाके अच्छी तरह से सेट हो जाएगी। और आप इधर कुछ छोटा मोटा भी काम कर सकते हैं, यही होती है ट्रिक। अभी अभी ये नाश्ता भी बनाएंगे ना तो और भी कम समय में मैं बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए 10 से 12 मिनट में जितने भी काम थे बचे हुए कर लिए हैं। सुबह के काम में जितने भी है एक्स्ट्रा, अगर आपको लेट हो रही है तो आराम से ये नाश्ता बना सकते हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से कामों को कर लिया है। उसके बाद लास्ट में मैंने डाल दिया इसमें खाने का सोडा, खाने का सोडा और थोड़ा सा पानी। खाने का सोडा डालेंगे ना तो ये नाश्ता बिल्कुल ही फ्लफी बनेगा और ऊपर से ये क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर से बिल्कुल ही मॉइस्चर से भरी रहेगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्सर को तैयार कर लिया है। फिर लेने हैं आपको कढ़ाई। तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं, नॉन स्टिक तवे में भी बना सकते हैं, जो भी बर्तन है आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए कढ़ाई को बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने गर्म होने दिया है। उसके बाद मैंने डाल दिया है सरसों तेल को। अगर आप रिफाइंड तेल खाना पसंद करते हैं तो उसे भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं। उसके बाद मैंने आधा चम्मच डाल दिए हैं सफ़ेद वाले तिल। और उसके बाद अगर करी पत्ता है तो ज़रूर डालिएगा, इससे इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और दोनों तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से आपको पकने देना है। उसके बाद आपको करछी से उठानी है और आराम से जो भी साइज में आपको बनाना है ना आराम से ले सकते हैं। तो एक से डेढ़ करछी में ये देखिए बन के तैयार हो चुकी है और अच्छी तरह से आपको गैस की फ्लेम अभी हाई है। उसके बाद क्या करना, हाई ही में रहेगी। उसके बाद जब इसे कवर करेंगे ना तो आपको लो कर देनी है और लो में ही इसे अच्छी तरह से पका लेने हैं एक से दो मिनट। उसके बाद थोड़ा सा आपको तेल ऊपर से हल्का सा डालना है, ज़्यादा तेल की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। और जैसे जैसे ये पकेंगे ना इसका कलर क्या हो जाएगा, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं कलर थोड़ी से चेंज हो चुके हैं। उसके बाद आपको पलटना स्टार्ट करना पड़ेगा। ये देखिए जैसे ही पलटेंगे ना ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है इस नाश्ते में, आप देख सकते हैं। और कितना फ्लफी हो चुका है ये भी आप देख सकते हैं। फिर आपको क्या करना, फिर से कवर करना है और इसे इस साइड भी अच्छी तरह से पका के तैयार कर लेना है। दोनों साइड इसे अच्छी तरह से सेक लेना है। बिल्कुल ही गैस की फ्लेम लो रहेगी और जब इसे सेक के निकालना हो ना तो गैस की फ्लेम हाई कर दीजिएगा। बहुत ही टेस्टी वाली नाश्ते की रेसिपी बनती है सूजी से। वैसे मैंने बहुत सारे सूजी से और बहुत सारी अलग अलग वैरायटी के नाश्ते डाल रखे हैं, नहीं देखा है तो एक बार जाके देखिए। और ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी है और ये देखिए ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल ही सॉफ्ट है। तो कैसी लगी ये रेसिपी ये हमें आप ज़रूर बताएँ।